में Silver के एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में Silver में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। अभी लास्ट के ट्रेडिंग सेशन में आपको यहाँ पे लगभग लगभग 1300 से लेके 1500 पॉइंट की ज़बरदस्त बाइंग आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल रहा है। तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन में Silver में कहाँ तक टारगेट देखने को मिल सकते हैं, क्या हम इस लेवल पे बाय की पोजीशन बनाना चाहिए या अगेन हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना के अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, या जिसके पास सेल की पोजीशन है, बहुत लोगों ने बहुत नीचे से सेल करके बैठे होंगे, उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो कहाँ पे मिनिमाइज कर सकते हैं, अपने लॉस को कैसे कम सक, कर सकते। पूरा का पूरा एनालिसिस आपको इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करें, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो telegram channel जरूर ज्वाइन करें। One of the best analysis, एकदम फ्री, कोई भी चार्जेस नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी बात करेंगे लास्ट की क्लोजिंग प्राइस की, तो 94 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिला। अभी यहाँ पे एक मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया, इस हॉरिजॉन्टल लाइन के बेस के ऊपर आपको पता होना चाहिए इस लेवल के पास जब भी ये गया है तो यहाँ से आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। अभी यहाँ पे देखोगे तो ये फर्स्ट टाइम, उसके बाद ये सेकंड टाइम, उसके बाद ये थर्ड और यहाँ पे फोर्थ। तो यहाँ पे चार बार ऐसे हुआ है जहाँ पे नाइन्टी फोर चौरानवे हज़ार के रेंज को टच किया, लेकिन इसको ब्रेकआउट नहीं किया। तो आने वाले दिनों में अगेन ये ब्रेकआउट करता है तो कहाँ तक टारगेट देखने को मिल सकते हैं, पूरा का पूरा एनालिसिस आपको इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करने वाला हूँ। रही बात यहाँ पे देख लीजिए 94 का अभी ये टच कर चुका है, लगभग लगभग 7 से लेके 8 ट्रेडिंग सेशन हो गए हैं, इसको ये ब्रेकआउट नहीं कर रहा है। 94 600 राउंड फिगर मैं 95 पकड़ लेता हूँ, तो यहाँ से 95 के ऊपर ये आने वाले ट्रेडिंग सेशन में जब भी ट्रेड करना स्टार्ट करता है, कम से कम 60 मिनट से लेकर 2 घंटे तक उसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है, तो बिल्कुल आप बाई की पोजीशन बना लीजिए। आने वाले दिनों में कम से कम यहाँ से Silver में आपको 1 लाख का टारगेट इजीली देखने को मिलेगा। आपका लंबा व्यू है, कम से कम 1 साल तक आप Silver को होल्ड कर सकते हो, तो आपको ये टारगेट 1.5 लाख तक भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आने वाले दिनों में कोई लॉन्ग टर्म बाय करना चाहता है, आने वाले दिनों में लगभग लगभग अभी अगस्त का महीना चालू होने वाला है, अगले अगस्त तक कोई यहाँ पे होल्ड करना चाहते हो तो 1,30,000 पहला टारगेट और 1,50,000 तक भी सेकंड टारगेट आपको Silver में देखने को मिलेगा। अब ये मैं किसके बेस के ऊपर बोल रहा हूँ, पिछले वाले हिस्ट्री के बेस के ऊपर बता रहा हूँ। अभी ये हिस्ट्री आपको पता होना चाहिए। पिछला जो एक रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा था, इस लेवल पर देख लीजिए, कम से कम इस रेंज में काफ़ी दिन तक ये ट्रेड करता रहा, कम से कम 2 से लेकर 3 साल तक इस रेंज में ट्रेड करता रहा। तो ये जो लेवल्स निकल के आ रहा है यहाँ से देख लीजिए, इस लेवल के बीच में ये लगभग लगभग 60,000 का डाउन साइड और 80,000 का अपसाइड इस रेंज में काफ़ी दिन तक लगभग लगभग 2 साल तक ट्रेड किया। अभी ये जब इसने ब्रेकआउट किया तो एक नया हाई की तरफ ये जाने लगा है। 2021 के बाद कोविड के टाइम पे ये लगभग लगभग 80,000 तक गया था और नीचे डाउन साइड में ये 60,000 तक आपको डाउन साइड में आते हुए देखने को मिला। लगभग लगभग ये 20,000 के रेंज में ऑलमोस्ट इसने 3 साल गुजारे हैं और उसके बाद इसने ब्रेकआउट किया। तो ये जो 80,000 का जो ब्रेकआउट है उसके ऊपर अभी ट्रेड करना स्टार्ट किया है। तो आने वाले दिनों में ये ट्रेड कंटिन्यू रह सकता है और कम से कम आपको अपसाइड के जो टारगेट मिलेंगे वो कम से कम अभी शॉर्ट ड्यूरेशन पे 5,000 पॉइंट की रैली ऑलमोस्ट आपको यहाँ से 5,000 पॉइंट की भी टारगेट आपको Silver में देखने को मिल सकते हैं। अभी यहाँ पे बात करेंगे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की, तो क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बनाना चाहिए क्या, देखो इस लेवल पे आप सेल की पोजीशन बनाते भी हो तो आपके एक रिस्की ट्रेड रह सकता है, क्योंकि इसका जो ट्रेंड है वो अभी भी अप ट्रेंड है। और जुलाई महीने के बीच में जून के बाद इसके अंदर गिरावट स्टार्ट होती है, अक्टूबर तक भी गिरावट रहती है, लेकिन इस बार उल्टा हो गया है। जुलाई, जून, जुलाई, अगस्त में भी यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रही है। तो अगस्त के बाद जैसे सॉरी अक्टूबर के बाद अगेन यहाँ पे रैली कंटिन्यू हो सकती है, तो ये टारगेट बहुत बड़े भी मिल सकते हैं। कोई आप एक रिस्की ट्रेड लेना चाहते हैं तो 92 के नीचे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो विद स्टॉप लॉस आप 95, सिर्फ 3000 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। विदाउट स्टॉप लॉस से आप सेल पोजीशन मत लेना। आने वाले दिनों में यहाँ पे डाउन साइड बहुत ज़्यादा टारगेट नहीं मिलेंगे, 84 तक भी आपको ये डाउन साइड टारगेट देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं यहाँ पे प्रेफर करूँगा बाई साइड के लिए, सेल साइड भी आप प्रेफर कर सकते हो। जब ये लेवल्स ब्रेकडाउन होगा 92 का, तब आप सेल की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। अभी बहुत लोगों की सेल की पोजीशन बनी हुई है, उनको अच्छा खासा लॉस हो रहा है, वो अपने लॉस को कैसे मैनेज कर सकते हैं, उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है Silver इंडेक्स। किसका? डॉलर इंडेक्स की बात करो तो Silver में डॉलर इंडेक्स में आप बाय करके चलिए, वहाँ पे क्या होता है कोई भी एक्सपायरी नहीं होता है। ध्यान में रखिए, आपको विदाउट एक्सपायरी से ट्रेड लेते हो और आपको कुछ दिन तक लॉस भी होता है तो घबराने की जरूरत नहीं है। वहाँ पे आप एम टू एम मार्जिन पे करिए। एक Silver मेगा लेने के लिए ध्यान में रखिए, एक Silver मेगा लेने के लिए ओनली दस हज़ार रुपये की आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी डॉलर इंडेक्स में। और सेकंड चीज़, आपको मिनी लेना है तो सिर्फ पाँच हज़ार रुपये में आप मिनी ले सकते हो, और माइक्रो लेना है तो सिर्फ एक हज़ार रुपये में एक माइक्रो आप बाइंग कर सकते हो। ये हो गया बाइंग का रेट। जितना लॉस होगा उतना मार्जिन पे करना है, जितना प्रॉफिट हो गया तो वो आपको मिलेगा। तो एम टू एम जो फ्यूचर मार्केट में लगता है वो यहाँ पे भी लगेगा, लेकिन आपको जो ट्रेड करने के लिए जो मार्जिन बहुत ज़्यादा ब्लॉक होती है वो यहाँ पे ब्लॉक होने वाली नहीं है। तो ध्यान में रखिए, डॉलर इंडेक्स में ट्रेड करने के लिए one of the best platform है ऑक्टाएफएक्स। लिंक आपको telegram channel पे मिल जाएगा, बिल्कुल आप ज्वाइन कर लीजिए। साथ में अकाउंट ओपन भी कर सकते हो और लाइफ टाइम होल्ड और लाइफ टाइम पे आउट भी आप ले सकते हो। और अपने यहाँ पे आपने सेल की पोजीशन बनाई है कहाँ पे, डॉलर अपना एम सिक्स मार्केट में, तो वहाँ पे आप बाई साइड में भी प्रेफर करके अपने लॉस को मिनिमाइज कर सकते हो। सेकंड चीज़ है, बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, आपके पास कैपिटल कम बची है, तो आप क्या कर लीजिए, एक, एक लाख का एक कॉल ऑप्शन बाय कर लीजिए। एक लाख का एक कॉल ऑप्शन बाय करते हो तो आने वाले दिनों में मार्केट ऊपर जाता है तो कॉल ऑप्शन से प्रॉफिट होगा, और सेल्स आप बैठे रहिए, जब मार्केट के अंदर गिरावट आएगी तो वहाँ से आप अपना कॉस्ट टू कॉस्ट या थोड़ा बहुत प्रॉफिट में या थोड़ा बहुत लॉस में आप निकल सकते हो। लेकिन इस लेवल पे मैं प्रेफर करूँगा 95 के ऊपर बाई की पोजीशन, कम से कम एक लाख का टारगेट के लिए Silver में आप पोजीशन होल्ड कर सकते हो। आने वाले दिनों में Silver में किसी की बाई की पोजीशन ऑलरेडी है और वो स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं तो 92 का स्टॉप लॉस के साथ कंटिन्यू होल्ड करिए। अभी बात करेंगे डॉलर इंडेक्स में, तो डॉलर इंडेक्स में 32 का एक स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। जब तक ये 32 के ऊपर ये ब्रेकआउट नहीं करता है तब तक आपको यहाँ पे बाई की पोजीशन अभी प्रेफर मत करिए। बहुत ज़्यादा ये साइडवेज हो चुका है, साइडवेज मार्केट में आपको बड़े टारगेट नहीं मिलेंगे। आने वाले दिनों में 32 के ऊपर ट्रेड लीजिए और कम से कम आपको यहाँ पे 35 के टारगेट मिलेंगे। और सेल की भी पोजीशन प्रेफर कर सकते हो, 30 का यहाँ पे सेल की पोजीशन। जिस दिन ये 30 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप सेल साइड भी प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी दिन से एक रेंज में ट्रेड कर रहा है तो किधर भी ब्रेकआउट कर सकता है। मेरे हिसाब से अप साइड भी ब्रेकआउट करे, डाउन साइड भी ब्रेक ब्रेकआउट करे या ब्रेकडाउन करे, आप सेल या बाई सेल की पोजीशन जो भी बनाना है लेवल के बाद बना सकते हो। तो 32 के ऊपर बाई की पोजीशन और 30 के नीचे सेल की पोजीशन प्रेफर कर सकते हो। डाउन साइड में जो टारगेट रहेंगे वो 28 तक के डाउन साइड में आपको टारगेट देखने को मिलेगा और अप साइड में ब्रेकआउट करता है तो कम से कम 35 तक के टारगेट आपको Silver डॉलर इंडेक्स में देखने को मिलेगा। अभी डॉलर इंडेक्स में ट्रेड लेने के लिए सिर्फ एक हज़ार रुपये से आप ट्रेड स्टार्ट कर सकते हो। एम टी मार्जिन आपको पे करना पड़ेगा और सिंपल तरीके से यूपीआई या इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू भी आप फंड डिपॉजिट कर सकते हो। बहुत सारे बैंक अवेलेबल है, एस बी आई बैंक और अदर बैंक भी अवेलेबल है, किसी से भी आप कर सकते हो। यूपीआई ट्रांजेक्शन के साथ इंटरनेट बैंकिंग भी ट्रांजेक्शन कर सकते हो। अगेन आपको सपोर्ट नंबर चाहिए तो nine seven nine seven double seven three two one nine इसके ऊपर मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।